Kalwar road जिस वजह से डिमांड में रहती है, वो होते हैं छोटे मकान। और छोटे मकान यहाँ पर बहुत ज़्यादा मिल जाते हैं उन लोगों के लिए जिनका बजट कम होता है, किराए के मकान से चाहते हैं आज़ादी। तो देखिए, मैं आज आपके लिए लेकर के आ गया हूँ फिर से एक छोटा बजट सेगमेंट प्रॉपर्टी जो कि हमारे पास में अवेलेबल है one B H K and two B H K. One B H K का जो प्राइस होने वाला है वो होने वाला है साढ़े सत्रह लाख रुपए, टू बी एच के का प्राइस होने वाला है साढ़े अठारह लाख रुपए। ये जो प्रॉपर्टी है चौवन गज में है, दोनों ही प्रॉपर्टी चौवन चौवन गज के अंदर बनी हुई है। कहाँ पर लोकेटेड है? तो ये प्रॉपर्टी अपने अंसल सुसान सिटी के बैक साइड में लोकेटेड है और मेन रोड से एक से डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर है। आसपास में बसावट भले ही कम है, लेकिन आने वाले समय में बहुत अच्छी बसावट हो जाएगी। कैसे, आइए दिखाता हूँ मैं आपको। काफ़ी सारे मकान बनते हुए यहाँ पर आपको दिखाई देंगे जब आप विजिट करने आएंगे। देखिए वहाँ पर भी कुछ मकान बन रहे हैं, इसके पीछे भी कुछ मकान बन रहे हैं, तो काफ़ी सारे मकान यहाँ पर अभी बन रहे हैं। और ये जो प्रॉपर्टी है वेस्ट फेसिंग के साथ में आपको मिल जाती है। प्राइस में बता चुका हूँ साढ़े सत्रह लाख रुपये वन बी एच के का और साढ़े अठारह लाख रुपये टू बी एच के का प्राइस होने वाला है। अंदर से देख लीजिए कैसा होने वाला है। कुछ इस तरीके से छोटी पार्किंग आपको मिल जाती है। मकान छोटा है, बजट कम है, लेकिन आने वाले समय में देखिए एक तो इनका प्राइस बढ़ जाएगा। सेकंड, Jaipur शहर में प्रॉपर्टी लेना एक सपना है, तो सपना ही बन के ना रह जाए, तो अभी ट्राई कर सकते हैं आप। जो प्रॉपर्टी है प्राइस अभी कम है, आपका जो किराया जा रहा है उस किराए के उस किराए में ही जो है आपका अपना खुद का मकान हो सकता है। यहाँ पर देखेंगे तो वाटर टैंक प्रोविजन आपको दिया गया है पाँच सात हज़ार कैपेसिटी का। Stairs आपको बाहर से मिल रही है जो कि इसके टॉप फ्लोर तक आपको लेकर के जाती है। सामने आपको बड़ी विंडो है, सनलाइट और वेंटिलेशन प्रॉपर बना रहेगा। मकान थोड़ा सा टेपर है, लेकिन देखिए कितने बढ़िया तरीके से डिज़ाइन किया है। यहाँ पर देखेंगे बड़ा हॉल आ जाता है, साइज़ काफ़ी स्पेशियस हॉल की आपको मिल रही है। ऊपर आपको मिल जाता है पीओपी का वर्क जो कि काफ़ी अच्छा आपको दिया गया है। यहाँ पर इसकी वाटर है जो कि अभी तैयार हो रही है, देख रहे हैं इसके बाहर अभी डोर लगना बाकी है, तो वो आपको लगा करके दिया जाएगा। प्राइस है मात्र साढ़े सत्रह लाख रुपए। यहाँ पर बड़ी विंडो है सनलाइट और वेंटिलेशन के लिए। यहाँ पर मिल जाता है पीछे बढ़िया सा बैकयार्ड का एरिया, सनलाइट आपको प्रॉपर रहेगा, जिसके लिए आपको जो है जाल लगा करके मिल जाता है, जहाँ से सनलाइट और वेंटिलेशन आपका प्रॉपर बना रहेगा। यहाँ पर देखेंगे तो ये मिल जाता है आपको इसका बढ़िया सा एक वॉशरूम जो कि कॉमन वॉशरूम है। अंसल सुसान सिटी सेकंड के अंदर मेन रोड से डेढ़ किलोमीटर की दूरी पर यह प्रॉपर्टी होने वाली है। यहाँ पर मिल जाती है बढ़िया सी किचन साइज, आप देख लीजिए एक बार कितना बढ़िया साइज है। फुली मॉड्यूलर किचन है। प्राइस बता चुका हूँ साढ़े सत्रह लाख रुपए प्राइस है। आपको प्रॉपर स्लैब वगैरह लगी हुई है, बड़ी विंडो है सनलाइट और वेंटिलेशन के लिए, और प्रॉपर कैबिनेट्स है। यहाँ पर आपको दिया गया है ये इसका बेडरूम, देखिए साइज़ कितना अच्छा साइज़ आपको दिया गया है। वन बी एच के प्रॉपर्टी है। सामने अभी देखिए पीओपी हो रखी है, अभी कलर होना बाकी है, ऊपर भी पीओपी आपको करके दी गई है। इस साइड में बड़ी विंडो है, सनलाइट और वेंटिलेशन आपका प्रॉपर बना रहेगा। तीस फीट की वाइल्ड रोड के ऊपर ये प्रॉपर्टी लोकेटेड है। प्राइस मैं आपको बता चुका हूँ, प्राइस होने वाला है इसका साढ़े सत्रह लाख रुपए। टू बी एच के का होने वाला है साढ़े अठारह लाख रुपए। अंसल सुसान सिटी के बैक साइड में प्रॉपर्टी लोकेटेड है, अस्सी परसेंट Loanable प्रॉपर्टी होने वाली है। तीस फीट का एक वाइड रोड है, प्राइस मात्र साढ़े सत्रह लाख रुपए वन बी एच के का, टू बी एच के का साढ़े अठारह लाख रुपए। अब चाहते हैं इसकी अधिक जानकारी तो कॉल कर लीजिए, नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में है। आज और अभी के लिए इतना ही, फिर से मुलाकात होगी।